नवस्कार आपका सोगत है हमारे चैनल पर आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं सर में जूओं का होना सुब होता है या सुब होता है अगर आपके सर में जूओं हो जाते हैं तो इसका आपके जीवन पर बास्तो सास्त के अनुसार क्या प्रभाव पड़ेगा और ये प् सब्सक्राइब कर दें, प्रभू की करपा आप पर बनी रहा इसके लिए comment box में जैसराभ लेक्ना बिलकुल नरा जैसरा कि आप सभी लोग जनते हैं जुओं के बारे में ये हमारे सर में हो जाते हैं और जब ये हो जाते हैं तो हमारे सर में बहुत ज़्यादा खुजली होती है और ये खुजली कभी कभी इतनी ज़्यादा पड़ जाती है जब हम कहीं बैठे होते हैं तो हमको सरम सा महसूस होता है इसके अलावा रात में सो भी नहीं पाते हैं ये तो रहते हैं हमको सारी रिक पर यसानी के जो है संकेत बहिए बात कह लिएते हैं बास्तो सास्तर के अनुसार अगर हमारे सर में जुए होते हैं तो इसका हमारी जीवन पर क्या प्रवाव पड़ता है तो हमारा बास्तो सास्तर कहता है जिस भी सर में जुए होते हैं उस बेक्ति की बुद्धी भरष्ट हो जाती है ऐसा इसलिए कहते हैं क्योंकि जब सर में आपके तकलीप रहती है तो आपकी सोचने समझने की शमता जो है धीरे धीरे नश्ट होने लेगती है आपके नेड़ा अच्छे नहीं होते हैं जब आपके नेड़ा अच्छे से नहीं हो पाते हैं तब आपको समाज दिकार ने लगता है इसके अलाबा अभी के टाइम पर अगर आपके सर में जुए हैं अगर आप धनसंबंदी नेड़ा लेते हैं तो उसमें आपको हानी होने के ज़्यादा चांस रहते हैं इसके अलाबा आपको सरसंबंदी जितनी भी दिक्ते हो सकते हैं वो सारी की सारी आपको रहती हैं आपका सरदार्द रहता है इसके अलाबा मानसिक परहसानिया भी रहती हैं करज आदिका आपको सामना करना पड़ सकता है इसलिए अगर आपके सर में जुओं हैं तो आपको चिंतित हो जाना चाहिए और अपने सर से जुओं को खत्म करने के लिए कोसिस करनी चाहिए और ये कोसिस तब तक जारी रहनी चाहिए जब तक आपके सर से जुओं साप नहीं हो जाते हैं उमेद करते हैं आपके जीवन में सब चीजे मंगल में रहें इसके लिए कमेंट बॉक्स में जैसे राम लिखना बिलकुल ना भोलना थैंकि फूर वोच